और रामगढ़ में अटल जी की अस्थियां विसर्जित की गईं। आज इससे पहले पूरे शहर से होकर अस्थि कलश यात्रा निकाली गई। इसमें बीजेपी नेताओं के अलावा आम लोग भी शामिल हुए, जिन्होंने पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी। आप देख सकते हैं ये दो तस्वीरें जहां लोगों ने अपने अपने तरीके से पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी। रामगढ़ में जहां अटल जी की अस्थियां विसर्जित कर दी गईं, इससे पहले शहर में अस्थि कलश यात्रा निकाली गई। बीजेपी जिला कार्यालय से यात्रा शुरू हुई। अस्थि कलश यात्रा विभिन्न मार्गों से होती हुई रजरप्पा मंदिर के पास दामोदर और भैरवी नदी तट में पहुंची, जहां अस्थि विसर्जन किया गया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री जयंत सिन्हा, पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा समेत प्रमंडल के सभी सांसद और विधायक अस्थि कलश के साथ रजरप्पा मंदिर पहुंचे। इस दौरान केंद्रीय मंत्री जयंत सिन्हा ने रामगढ़ जिला मुख्यालय से रामगढ़ बाजार तक करीब सात किलोमीटर की दूरी पैदल तय की। आपको बता दें कि तस्वीर में आप देख सकते हैं, कल ही रांची में खुद मुख्यमंत्री रघुवर दास ने अटल जी की अस्थियों को प्रवाहित किया था और अब ये सिलसिला आगे भी जारी है।
आज एक भारत माता के वीर पुत्र, एक सच्चे पुत्र को हम लोगों ने माँ छिन्नमस्तिका को सौंप दिया। हम सब लोगों के लिए बहुत आज एक दुखद दिन है, लेकिन साथ साथ हम ये भी जान रहे हैं कि अटल जी अमर हो गए, क्योंकि आज हम सबके दिल में वो बसेंगे और जितने ज़िंदगी हम लोगों की जब तक चलेगी, हमारी आगे पीढ़ियों की चलेगी, तब तक अटल जी अमर रहें।
ये अटल बिहारी वाजपेयी भारतीय राजनीति की विशेषता के प्रतीक थे और उन्होंने एक राजनीतिक पाठ हिंदुस्तान, आज़ाद हिंदुस्तान को पढ़ा करके वो गए हैं। पूरा जीवन उन्होंने भारत के सर्वांगीण विकास और इसको विश्व गुरु बनाने के लिए अर्पित किया था। मैं ये मानता हूँ भाजपा परिवार के नाते हम सब उनके वंशावली हैं।
और वहीं रामगढ़ में भी अटल जी की अस्थियां विसर्जित कर दी गई। इससे पहले शहर में अस्थि कलश यात्रा निकाली गई। बीजेपी जिला कार्यालय से इस यात्रा की शुरुआत हुई। अस्थि कलश यात्रा विभिन्न मार्गों से होते हुए रजरप्पा मंदिर के पास दामोदर और भैरवी नदी तट में पहुंची, जहां अस्थि विसर्जन की गई। अस्थि विसर्जन किया गया। यात्रा में केंद्रीय मंत्री जयंत सिन्हा समेत बीजेपी के कई नेता शामिल हुए। साहिबगंज में भी स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की अस्थियां गंगा के घाट पर विसर्जित की गईं। इससे पहले अस्थि कलश यात्रा निकाली गई, जो शहर के मुख्य मार्गों से होकर गुजरी। अस्थि कलश यात्रा में बीजेपी के कई नेता शामिल हुए, साथ ही शहर के अन्य लोग भी इसमें शामिल हुए।
अटल जी का व्यक्तित्व एक ऐसा व्यक्तित्व है जो किसी से तुलना नहीं किया जा सकता है। इस देश के लिए निश्चित रूप से यह अपूरणीय क्षति है।
पलामू में अटल जी की अस्थियों का विसर्जन किया गया। इससे पहले पूरे शहर में अटल जी की अस्थि कलश यात्रा निकाली गई। आखिर में कोयल नदी के तट पर भारत रत्न अटल जी की अस्थि कलश को विसर्जित किया गया। इस मौके पर नगर विकास मंत्री सीपी सिंह, पलामू सांसद बीडी राम, विधायक आलोक चौरसिया समेत बीजेपी के हजारों कार्यकर्ता मौजूद रहे।